Hello, welcome to Legal Awareness Web Series. Rajiv Dhyani का एक यूट्यूब चैनल है, सटायर करते हैं, कुछ कभी-कभी ज़रा हद भी क्रॉस कर देते हैं, लेकिन एक कार्टूनिस्ट को, एक पोएट को, एक सटायरिस्ट को वो स्कोप उसकी आर्ट के लिए कानून देता है। उनकी बहुत सी बातों से आप एग्री करेंगे, बहुत से नहीं करेंगे, लेकिन एक स्टोरी ने मुझे छू दिया। एक दिन बताया एक वीडियो में कि इथोपिया के एयरपोर्ट पर बैठे थे, नई जगह, अनजान लोग, परेशान थे, अचानक कहीं से अजान की आवाज़ आई, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। और राजीव ध्यानी ये कहते हैं ऐसा लगा कि वो अपने घर में हो। ये इतनी सुनी हुई, पहचानी हुई अपनी आवाज़ थी। देखिए, एक हिंदू कह रहा है। यही चीज़ जो प्यू सर्वे आया उसमें भी आई कि कितने परसेंट मुसलमान गंगा को प्योरीफाइंग मानते हैं, 77% मुसलमान कर्मा के डॉक्ट्रिन में विश्वास रखते हैं, और कितने हिंदू और सिख अपने रिलीजन को सूफीज्म से आइडेंटिफाई करते हैं। ये हमारी वो साझा विरासत है जिस पर हमें गर्व है। पिछले कुछ दिनों से अजान को लेकर खूब चर्चा हुई। सोनू निगम को भी परेशानी थी, बाद में बेचारों को कोरोना में फंस गए, मिडिल ईस्ट में कैसे सोए होंगे, क्योंकि वहां बहुत अजानें होती रहती हैं। इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर को भी प्रॉब्लम थी, उसके लिए भी कुछ हल निकाला डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने। यूपी में ऑर्डर भी आया हाई कोर्ट का इस सिलसिले में। अब देखिए, सऊदी अरब ने खुद ये बात कही है कि उसकी आवाज़ कम होनी चाहिए। मैं ये समझता हूं उससे पूरे विश्व में एक चेंज आएगा। इंडोनेशिया में ये कानून बनाया गया कि उसकी अजान इस तरीके से हो कि एक सेंट्रल मॉस्क से अजान हो जाए। इजिप्ट में भी इस तरीके का सजेशन आ चुका है और पूरे मोहल्ले को वो कवर कर ले। या फिर इस तरीके से हो कि जो लोग मस्जिद में हैं उनके लिए वो आवाज़ हो, और ख़ास तौर से जो फजर की अज़ान है जिससे लोगों की नींद डिस्टर्ब हो सकती है, या रमज़ान में जब सहरी के लिए अज़ान हो, उससे किसी को तकलीफ़ ना हो। ये सारी चीज़ों पर हम बात करते रहे हैं, वीडियो बनाते रहे हैं, लेकिन एक चीज़ जो हमने अपने वीडियो में कही है वो देखिए, अब karnatakahighcourt ने कही कि नॉइज़ पॉल्यूशन का मुद्दा सही है, लेकिन सारे धर्मों पे अप्लाई होना चाहिए।
कई रिलीजन्स में कई कई दिन तक जागरण होता है, बहुत ऊंची आवाज़ पर डीजे होता है, उससे भी नॉइस पोल्यूशन होता है। डिविजनल बेंच थी चीफ जस्टिस ओका की और जस्टिस सूरज गोविंद राज की, और उन्होंने ये कहा कि अगर आप किसी एक धर्म को सिर्फ टारगेट कर रहे हैं तब फिर ये चीज़ मानी जाएगी कि आप बोनाफाइड बात नहीं कर रहे। अगर एक मुद्दा है तो वो मुद्दा सारे धर्मों के लिए होगा, सारी कम्युनिटीज के लिए होगा। मैं ये समझता हूं कि इस पिटीशन पे जो इवेंचुअली ऑर्डर आएगा, उस ऑर्डर को अगर सरकारें विदाउट डिस्क्रिमिनेशन इंप्लीमेंट करें सारे धर्मों के बारे में, तो वो बात सही होगी। किसी एक धर्म को टारगेट करना सही नहीं है। पहले भी मैं कह चुका हूं कि कोई रिसर्च इस तरीके से करके नहीं आई कि किसी पर्टिकुलर सिटी में कितनी अजानें हुई, उनसे क्या कितना नॉइस पोल्यूशन हुआ। मैं समझता हूं इस पर एक रिसर्च होनी चाहिए और यकीनन अब सऊदी अरब भी अगर इस डायरेक्शन में जा रहा है कि एम्पलीफायर्स की आवाज़ कम हो तो ये एक पॉजिटिव चीज़ है। इलाहाबाद High Court अपने फैसले में कह चुकी है कि loudspeakers का इस्तेमाल एसेंशियल इस्लामिक प्रैक्टिस नहीं है। कुछ डिबेट है, कुछ लोग कहते हैं कि ज़रा ज़ोर से कहा जाए, लेकिन ज़ोर से कहा जाए अपनी इंसानी आवाज़ से या loudspeakers से, ये दो अलग चीज़ें हैं। Legal Awareness Web series अगर आपको पसंद आती है तो मेरी रिक्वेस्ट है कि हमारे इस वीडियो को वाइडली शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन और लाइक ज़रूर क्लिक करें। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, thank you very much.